हेलो फ्रेंड सौगत है एक पर फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल कनेडियन टॉक्स में आज हम आपके साथ एक पर फिर हाजिर हो गए हैं हम बात करेंगे दो बड़े मुदों पर एक तो वेक्सिन के उपर और दूसरा आज बात करेंगे जो हम लगातार करते हैं कि के इसकार्च किया बना तो सबसे पहले मैं बात कर लेक्सिन की जो केड़ा की पेस चल रही है वेक्सिन की वह बहुत बहुत बहतरी पीस है पॉइंटीट परसेंट लोगों को रोज वेक्सिन लग रही है अगर इसी पेस से चलेंगे तो 19 जू तारीक हमारे सामने आ गईए है 19 बात करें दूसरी डोस की अगर इसी पेश से लगता रहा तो 15 अगर्स तक दूसरी डोस से भी हम फ्री हो जाएंगे हम जानते हैं लगातार केनेडा सरकार ने बयान दिये थे कि जब एक डोस हो जाएगी सारे केनेडा को हम चीजें काफी हद तक खोल देंगे लेकिन जब दो कंप्लीट हो जाएगी फिर लगबग नहीं कंप्लीट ओपन हैं तो यह बहुत अच्छी बात है कि 15 अगर्स लगबग अब तरीक के पास आ रही हमने जून को एक महीना रह गया है यह मारे लिए बहुत अच्छी बात है क्योंकि ट्रैवलिंग भी शुरू हो जाएगी और के साथ मैं एक और अप्डेट आपको देना चाहूंगा कि जल्दी जून में खबर आ रही है कि कैनेडा और USA के बॉर्डर्स खुल सकते हैं सबसे पहले किसी भी कंट्री में खुलने से पहले यह सबसे बड़ी बात है कि जब इनके बॉर्डर्स खुलेंगे मतलब हमारी भी तो केसिस की बात कर लेते हैं अगर हम बात करें केसिस की आज ओंटारियो में जी हां ओंटारियो में कल 2000 सम्थिंग केस थे और आज हम बात करें सिरफ 1616 केस रह गए हैं यह बड़ी ब्रेकिंग न्यूज बनकर सामय आई है कि 1616 केस रह गए हैं जिसमें से बात करें lowest number and its first time below 2016 24 मार्च के बाद पहली बार 2000 से नीचे यह लिख के रख लीजए नोट कर लीजए 2000 से नीचे केनेडा ओंटारियो पहुंच गया और जो सबसे खत्रे वाली स्टेट बनता जा रहा था खत्रे वाला प्रोल्वेंस बनता जा रहा था अब उसमें केसिस काम होने शुरू हो ग लगातारी सोशल डिस्टेंसिंग, ये मास्क डालना भूलना नहीं होगा, तब ही केस कम होगे, लेकिन इतनी बड़ी चलांग ओंटारियों ने लगाई है 1616, सीधा 2070 केस से 1616 पर आई, ये बहुत बड़ी बात है, और ये इतना अच्छा डाउनवर्ड ट्रेंड बन चुका ह जो कि बहुत बड़ी अच्छी बात है, और दूसरी, और ऑंटारियों में केस्स कम हो रहे, कैनेडा में केस्स कम हो रहे है, लेकिन आपको एक मैं बात लगा तर कह रहा हूँ, कैनेडा टॉक्स को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस पर आपको अपडेट आती रही, कैसी इसकी आने वाले समें बहुत बड़ी बड़ी चीज़ इस यूट्यूब चैनल पर आने लगेंगी वेकिन आपको इसके लिए इसको सब्सक्राइब करना होगा तो धन्यवाद